हाई फ्रेंड्स कंगना कैके के बारे में ये कहना चाहती हूँ कंगना कैके भायो भायो में लड़ाने वाली हिंदुस्तान में वार कराने वाली करोना के टाइम पर सब लोग प्राब्लम्स में है बहुत सारे लोग मर गए बहुत सारे लोगों के घर में तबाई हो गई हिंदुस्तान में आर्थिक समस्याय हो गई लोगों के पासे काम चीडन गया लोग तकलिफ में बैठे हैं और कंगना कई कई जो लोगों में आपस में लड़वा रही है मुंबई को पीो के कह रही है बॉली वड को बददानाम करें बॉलूड के बड़े-बड़े स्टारों को बदनाम करें ये गाली गलोच कर रही है पता ने इनके रगों में कैसा खोने इश्वर जाने और एक तरफ चाइना हिंदुस्तान पर वार कर रहा है हिंदुस्तान चारों तरफ से तुम्हारे आदर्श कहां गए जब एक केंदरी मंत्री अठावले सार आपके घर पे आए आपको समर्थन देने के लिए और आपने उनके सामने माफी मांगी और तुम अपने आपको कौनसी कहा की महरानी समझती हो आपके पिता समान वो इंसान है केंद्रिय मंत्री है और उनके सामने तुम किस हिसाब से बैठी हो शरम नहीं आ रही थी तुमें तुमें तो चुलू बर पानी में डूब जाना चाहिए टांगे उपर रखके बैठी हो तुम तुमें शरम नहीं केंद्रिय मंत्री के सामने और तुमारे पिता समान इंसान के सामने जो तुमारे समर्थन में आये थे तुमें शरम आनी चाहिए आपस में सारी पार्टियों को लड़वाती है और बॉलिवड को बुरा कहती हो कि बॉलिवड में सब ड्रग एडिक्ट है सब नहीं है कुछ लोग होंगे मैंने अपने आखों से नहीं देखा कुछ लोग हो सकते हैं मेरा कंसर नहीं है अठावले जी पहली बात तो आपको जाना नहीं चाहिए था अगर आप गये हैं आतिस हिसाब से वह आपके सामने आप एकदम ऐसे एकदम बैटे थे और आपके सामने कैसे टांगे उपर रखके बैटी है आपका सनमान नहीं किया आपको मान नहीं दिया मुझे बहुत दुख होआ है अठावले जी बढ़ मैं आपको मान देती हूँ कि आप सर्वश्रेस्ट नेता है केंद्रिय मंत्री है और मेरे बड़े भाई है अठावले साब, रामदास अठावले जी मैं आपका सनमान करती हूँ और आप बहुत अच्छे इंसान है मुझे बहुत दुख हो रहा है यह कहते हुए लेकिन आपने मिडिया में बहुत अच्छा हुआ कि कंगना रामण है कंगना रामण है यह आपने बहुत अच्छा बोला आपने बिल्कुल सही कहा कि कंगना रामण है मुझे यह आपकी बाइट मिली धन्यवाद आपको ये कहने के लिए आपस में सबको लड़वा रही है मुझे दुख हुआ ये कहते हुए कि जब गवर्नर साब को मिलने के तो बहुत सब्वेता के साथ गई कमल वमल के पता नहीं क्या फूल तोड़े और सब्वेता से गई वहाँ पर क्योंकि वह उत्रान चल से थे उनके वहाँ से तो तो काफी रिस्पेक्ट दी ये लेकिन हमारी पिछड़ी समाज के नेता अठावले साब को उन्होंने रिस्पेक्ट नहीं दी टांगे उपर करके बैठी बहुत दुख होता है मुझे पिछड़े समाज वालों का ऐसा बेजती करते हैं बहुत दुख होँ मुझे हमारे नेता केंद्रिय अठावले साब को रिस्पेक्ट नहीं दी कोई लड़की ऐसे बैठेगी क्या कोई लड़की ऐसे ने बैठीगी जो संसकारी होगी ऐसे कभी नहीं बैठीगी हर इंसान की इज़त करीचे